नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Rahul Gandhi इन दिनों Mizoram में हैं। कहने को तो वो विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार करने गए हैं, पर वो अपने खुद के एजेंडे का प्रचार करते ज्यादा नजर आ रहे हैं। आज अपने दौरे की शुरुआत स्कूटर की सवारी के साथ की। Mizoram के पूर्व सीएम से मिलने के लिए Rahul Gandhi स्कूटर पर बैठकर उनके आवास पहुंचे, तो वहीं फिर से बीजेपी आरएसएस का राग अलापा। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि आरएसएस चाहता है कि देश एक विचार और एक संगठन से चले, जिसका हम विरोध करते हैं। हम केंद्रीयकरण पर विश्वास करते हैं, जबकि भाजपा मानती है कि सारे फैसले दिल्ली में होने चाहिए। साथ ही Rahul Gandhi ने कहा, बीजेपी भारत के संस्थागत ढांचे पर कब्जा करने की कोशिश कर रही है। इसी के साथ पत्रकारों से बातचीत करते हुए Rahul Gandhi वंशवाद से जुड़े सवाल पर भड़क गए। Rahul Gandhi ने कहा, आखिर अमित शाह का बेटा क्या कर रहा है, राजनाथ सिंह का बेटा क्या करता है। तो Rahul Gandhi के इसी बयान और Mizoram यात्रा पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
क्या कर रहे हैं ये Rahul Gandhi Mizoram में?
देखिए, Rahul Gandhi ने जो बातें कही इस बीच, ये तीन चार बातें कही और उसमें से तीन बातों पर मंच पर उनकी बेइज्जती होती दिखाई पड़ी। और जिस तरीके से सवाल पूछे जा रहे थे और ये जवाब दे रहे थे, मीडिया वाले भी मुस्कुरा रहे थे कि आखिरकार इन सवालों का इससे बुरा जवाब Rahul Gandhi और क्या दे सकते हैं। जैसे इंटीग्रिटी की बात है, आरएसएस, बीजेपी, इनके आइडियोलॉजी से Rahul Gandhi को समस्या है, हमेशा से समस्या रही है। और इस बार भी उन्होंने क्या कहा, आरएसएस का मानना है कि देश एक विचारधारा से चले। ये ऐसे Rahul Gandhi ने गलती से ही सही बात बोल दी है, क्योंकि वहां तक राहुल पहुंच नहीं पाएंगे, लेकिन आरएसएस ये मानता है, ये संगठन का विचार है कि एक ही तरीके, एक विचार से देश चलना चाहिए, और वो विचार होता है राष्ट्रवाद का। वो विचार कभी राष्ट्रद्रोह का नहीं हो सकता है, जैसे Rahul Gandhi की पार्टी करती रही है। राष्ट्रवाद एक ऐसा विचारधारा है जिसके आधार पर देश के फैसले लिए जाने चाहिए, देश के लोगों के अंदर वो भावना होनी चाहिए जिसके आधार पर वो वोट दें, जाति के आधार पर न दें। ये बेरोजगारी की बात जो Rahul Gandhi जैसे लोग करते हैं, महंगाई, बेरोजगारी, ये ऐसा यूनिवर्सल इशू है जिस पर तो सदियों से भी डिबेट चल रहा है और आगे सदियों तक डिबेट चलेगा। जिस पार्टी की लंबे समय तक, लगभग 90% समय आज़ादी के बाद से Congress की सरकार रही है, वो पार्टी कहती है कि 9 सालों में बेरोजगारी पूरी तरीके से खत्म क्यों नहीं हो गई।
सारे विचारधारा इनके अपने होते हैं और इनका मानना होता है संघ की विचारधारा गलत है। क्या राष्ट्रवाद इस देश में गलत है? यह इन लोगों के लिए गलत हो सकता है क्योंकि इनका एजेंडा राष्ट्रवादी रहा ही नहीं है। अभी Rahul Gandhi पिछले दिनों से क्या कर रहे हैं? ये राष्ट्रवादी बात कर रहे हैं या देशद्रोही बातें कर रहे हैं? ये सोशल मीडिया से लेकर मेन स्ट्रीम मीडिया पर सवाल पूछे गए हैं। Congress का एक भी नेता जवाब नहीं दे पाता है कि Rahul Gandhi यूके में क्या बोल रहे थे, Rahul Gandhi अमेरिका में क्या बोल रहे थे, जॉर्ज सोरोस से इनका क्या रिश्ता है, चीन के साथ इनका क्या संबंध है, Congress पार्टी और एमयू जो एमओयू जो चीन के साथ साइन किया गया है उसमें क्या लिखा हुआ है, ये चीन के एम्बेसी से राजीव गांधी फाउंडेशन को पैसा मिलता है, वो किस बात के लिए मिलता है?
लेकिन ऐसे सवालों से Congress पार्टी को सांप क्यों सूंघ जाता है?
क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है। ये लोग सत्तावादी विचारधारा से हैं। भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस का यह मानना है विचारधारा सत्तावादी नहीं होना चाहिए। राष्ट्रवादी और सत्तावादी विचारधारा में अंतर है। राष्ट्रवाद की बात करते हैं तो फिर आप मुद्दों से समझौता नहीं करते, देश से समझौता नहीं करते और फिर आप सिर्फ जीत के लिए देश से गद्दारी नहीं करते हैं। लेकिन जब सत्तावादी विचारधारा हो तो वही जो Congress कर रही है। अभी जो सारे जगह पर चुनाव हो रहे हैं और वहां से जो खबरें आ रही है और जिस तरीके से मैनिफेस्टो जारी कर रहा है Congress पार्टी से जारी की जा रही है, और वो तेलंगाना में हो या फिर मध्य प्रदेश राजस्थान में हो, हर जगह पर जहां पर आगे भी जारी किया जाएगा उसमें इनके दिमाग में एक बात है जो तेलंगाना में सामने आया। जब ये सोना बांटने की बात कर रहे हैं, साड़ी बांटने की बात कर रहे हैं, तो वहां कहीं Congress के नेताओं ने परोक्ष तौर पर बताया, और वो भी कहां बताया, मीडिया वालों से, लेकिन वो अपना नाम जाहिर नहीं करने देना चाहता है। ये बोलना है इन लोगों का कि हमारे पास इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है हिंदुओं को बांटने का। जो भारतीय जनता पार्टी हिंदुओं के बीच अपनी पैठ बनाई है उसके तोड़ने का यही तरीका है कि खजाना खाली करो, मतलब प्रलोभन देके हिंदुओं को बांटो, जातियों में हिंदुओं को बांटो और इन मुसलमानों के तुष्टिकरण की राजनीति करते रहो। यही सत्तावादी राजनीति है और ये Congress करती रही है, Rahul Gandhi अभी भी कर रहे हैं। लेकिन जब इनसे पूछा गया ये धर्म, जाति, ये तुष्टिकरण, ये ध्रुवीकरण, ये सारे मुद्दे तो Congress की देन है। आपने ध्रुवीकरण किया मुसलमानों का, तो एंटी ध्रुवीकरण, एंटी पोलराइजेशन जो कहते हैं, वो हिंदुओं का भारतीय जनता पार्टी के तरफ हुआ, तो आपको लगने लगा कि ये तो हिंदुओं का पोलराइजेशन है। हिंदू अगर इकट्ठा हो तो Congress को तकलीफ होगी, लेकिन मुसलमान इकट्ठा होकर टैक्टिकल वोटिंग करें हर स्टेट में, बीजेपी के खिलाफ जो जीते चुनाव उसी को वोट दो, आम आदमी पार्टी को भी दे दो, Congress को दरकिनार कर दो, कर्नाटक में Congress के दो दो, दूसरी पार्टियों को न दो, या राजस्थान में Congress को दो, मध्य प्रदेश में Congress को दो, और जहां पश्चिम बंगाल में Congress की औकात नहीं है वहां ममता को दे दो। ये टैक्टिकल वोटिंग है, तो इसका पोलराइजेशन हो, ध्रुवीकरण हो मुस्लिमों का, तो इन लोगों को ध्रुवीकरण पर बात नहीं करनी होती है। लेकिन जब बात होगी कि हिंदुओं का ध्रुवीकरण हो रहा है, हिंदू इकट्ठा होकर भाजपा को वोट देने वाले हैं, तो इन लोगों की परेशानी बढ़ती है। फिर ये डिविसिव पॉलिसी की बात करने लगते हैं, पॉलिटिक्स की बात करने हैं कि विभाजनकारी राजनीति भारतीय जनता पार्टी करती है। विभाजनकारी राजनीति तो Congress ने की, देश का विभाजन हो गया। विभाजनकारी राजनीति इन लोगों ने की। आज तक ये जो जितने भी पॉलिसी बनाए गए उसी के कारण जातीय व्यवस्था और सुदृढ़ हो गई। लोग एक दूसरे से ऐसे देखने लगे जैसे कि राजनीतिक पार्टियों की प्रतिद्वंदता उनके बीच आ गई है। ये स्थिति तो Congress ने पैदा किया। और Rahul Gandhi से जब यही बात पूछी गई तो ये घबराहट में ये बोल दिए, हम तो धर्म जाति सबको एक साथ लेके चलना चाहते हैं, हमारा एक आइडियोलॉजी नहीं है। ये तो बात सही है कि Congress या Rahul Gandhi की कोई आइडियोलॉजी ही नहीं है। ये विचारहीन लोग हैं जो राजनीति में गलती से आ गए, क्योंकि इनके खानदानी पेशा ये है, ये बिजनेस कर सकते हैं, ये बिजनेस है इनको राजनीति करना, और इनके घर में राजनेता ही पैदा हो सकता है। घूम घाम के चारों तरफ के सारे काम करने के बाद प्रियंका गांधी भी आज तक राजनीति में ही आई, इतने साल तक दूर रखा गया, फिर भी कुछ नहीं कर पाएंगे, राजनीति में ही आए हैं।
खैर राजनीति में आए हैं लेकिन राजनीति को गंदा कर रहे हैं, जिससे जनता को ही नुकसान हो रहा है। लेकिन वंशवाद के सवाल को लेकर ऐसा क्या हो गया कि इतना ज्यादा भड़क उठे हैं Rahul Gandhi?
क्योंकि वंशवाद राजनीति में जो लाया गया है ये Congress के माध्यम से ही लाया गया हिंदुस्तान की राजनीति में। और ये वंशवादी पार्टियों पर जब बात कही जाती है, जैसे आज क्षेत्रीय पार्टियों की बात है, जितनी क्षेत्रीय पार्टियां हैं लगभग वंशवादी पार्टियां हैं, चाहे अखिलेश यादव की पार्टी हो, लालू यादव की पार्टी हो, या फिर इसमें से एक्सेप्शन में अभी नीतीश कुमार की पार्टी को रखा जाता है। ये नीतीश कुमार अभी भी उस दिशा में नहीं चले हैं। ममता बनर्जी, उनकी पार्टी में क्या है, अभिषेक बनर्जी को उत्तराधिकारी बनाने के चक्कर में लगे हैं। ऐसे कहेंगे हम शादी नहीं किए हैं तो हमारा वंश कैसे बढ़ेगा। लेकिन मायावती भी ये जो अपने भतीजे को सामने ला रहे हैं, आकाश आनंद को, तो ये सारी पार्टियां वंशवादी पार्टियां हैं। लेकिन Rahul Gandhi से जब ये पूछा गया तो इनको दिक्कत इस बात की लगने लगी कि इन्होंने लोगों को कंफ्यूज करने की कोशिश की कि वंशवाद का मतलब अगर तुम्हारा पिता राजनीति में है तो तुम ये मानकर चलो कि राजनीति में तुम आओगे ही नहीं।
वंशवादी पॉलिटिक्स का मतलब ये नहीं होता है कि अगर किसी का पिता राजनीति में हो और उसकी पूरी इच्छा हो, उसकी क्षमता हो कि हम राजनीति करेंगे, तो भी वो राजनीति न करे क्योंकि उस पर वंशवाद का ठप्पा लग जाएगा। इन्होंने कहा अमित शाह का बेटा क्या करता है, ये अमित शाह का बेटा क्या करता है वो आकर देख लीजिए आप, क्योंकि अमित शाह आज से राजनीति में नहीं है। केंद्रीय राजनीति से पहले गुजरात में राजनीति कर रहे थे, गुजरात के होम मिनिस्टर रह चुके हैं। और इतने सालों से राजनीति में क्या जय शाह ने आज तक कोई भारतीय जनता पार्टी में राजनीतिक पद लिया? नहीं। इच्छा थी, इंटरेस्ट नहीं था कि हम पॉलिटिक्स में जाएंगे, बिजनेस किया और बिजनेस के माध्यम से वो क्रिकेट एसोसिएशन में आए। हो सकता है कुछ फायदा मिला होगा उस परिवार से रहने का, लेकिन उन्होंने जो मेहनत की वो जैसे जगमोहन डालमिया, शरद पवार जैसे लोग क्रिकेट एसोसिएशन में आए तो वो राजनीति के माध्यम से ही आए कि कुछ दूसरे फायदे के अनुसार भी उन्होंने उसमें क्रिकेट की राजनीति की। क्रिकेट की राजनीति भारतीय जनता पार्टी के कई नेता करते हैं और दूसरे पार्टी के भी करते हैं, लेकिन उन्होंने भारतीय जनता पार्टी में उसको बड़ा पोस्ट तो नहीं दे दिया कि अब हम लोग गुजरात से आ रहे हैं तो गुजरात का प्रदेश अध्यक्ष बना दो जय शाह को। या फिर ये अनुराग ठाकुर की बात करते हैं, अनुराग ठाकुर बचपन से यानी छात्र जीवन से ही राजनीति करते रहे। अब उनकी इच्छा थी राजनीति करने की, छात्र जीवन की राजनीति की, उन्होंने स्टूडेंट यूनियन का चुनाव लड़ा, आगे उन्होंने स्टेट लेवल पर चुनाव लड़े और फिर आज 15-20 सालों के संघर्ष के बाद केंद्र में राजनीति कर रहे हैं। या फिर राजनाथ सिंह के बेटे पंकज सिंह की बात करते हैं, वो अभी एक विधायक हैं, दो बार से विधायक हैं। कोई भी इतने बड़े नेता जो पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, सॉरी राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके हैं भारतीय जनता पार्टी के, जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उनके बेटे को एक विधानसभा क्षेत्र में प्रयास करना पड़े, इतने दिनों के मेहनत के बाद उनको टिकट मिली कि पहले तुम काम करो उस क्षेत्र में, टिकट मिली, जीत हुई, अभी भी मिनिस्टर तो नहीं है। क्या राजनाथ सिंह एक बार कह देंगे योगी को, भाई मेरी मदद करो, मेरे बेटे को मिनिस्टर बना दो, तो योगी नहीं बना पाएंगे? लेकिन ये परंपरा नहीं है भारतीय जनता पार्टी की। ये वंशवादी राजनीति का मतलब होता है कि किसी राजनीतिक पार्टी में किसी के एंट्री बड़े पद से होती है और उस पार्टी पर उसका कब्जा होता है। जैसे इन पार्टियों में है कि इन पार्टियों में इन लोगों के, अखिलेश यादव के अलावा कोई सीएम नहीं बन सकता, मायावती के अलावा नहीं बन सकता, या फिर लालू यादव के परिवार के अलावा नहीं बन सकता। ये एन केन प्रकारेण पार्टी पर पूरा अधिकार होना चाहिए। ये पार्टी में एंट्री की बात नहीं है। या Congress में गांधी परिवार के अलावा कोई सर्वे सर्वा नहीं हो सकता, अगर होगा भी मल्लिकार्जुन खड़गे की तरह तो वो कठपुतली होगा। अगर पीएम होगा भी मनमोहन सिंह की तरह तो वो सोनिया गांधी के ऑफिस से देश चलाएगा। ये व्यवस्था होती है जिसको कंफ्यूज करने की कोशिश की, लेकिन लोग बेवकूफ नहीं हैं। वो मुस्कुराहट सबके चेहरे पर जो थी ये Rahul Gandhi के जवाब से थी। Rahul Gandhi अब बेशर्मी दिखाएं तो अलग बात है, लेकिन तीन बार मंच से ही उनकी बेइज्जती हुई और मंच छोड़कर वो बेइज्जत होकर ही गए हैं। Congress को यह समझना चाहिए कि किस नेता को हम किस जगह पर बिठाए हुए।
बिल्कुल, इससे ज्यादा शर्म की बात क्या हो सकती है। बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो Rahul Gandhi Mizoram के दौरे में है, Mizoram के Congress नेताओं के साथ बैठक की है। इसके बाद उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को भी संबोधित किया। पर जिस तरह से Rahul Gandhi अपने यात्रा में बयान दे रहे हैं वो बताता है कि Rahul Gandhi अपने चुनावी यात्रा पर नहीं है, बल्कि वो अपने एजेंडे पर काम कर रहे हैं। बार बार बीजेपी आरएसएस पर सवाल खड़े करना ये Rahul Gandhi की पुरानी आदत है। इस पर आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।